क्या है आशिका का प्लैन क्यों रजट सभी हुए आशिका के खिलाफ एक कैसे करेगा रजट जिगर को एक्सपोस सार प्लैस की सीरिल गुम है किसी के प्यार में की आगे की कहानी में आपको देखने को मिलने वाले हैं काफी ही इंटरस्टिंग ट्विस्ट एंटर्ण्स क्योंकि शो में आने वाला है एक और नया तूफान जहां पर रजट सभी की जिंदिकी में प्रॉब्रम जाने की बजाए दिन पर दिन और भी जादा बढ़ती ही जा रही है पताते कि शो के अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि आश्यका एक बार फिर से चलने वाली है एक ऐसी चाल जिसके बाद रजट सभी को होना पड़ जाएगा एक जिहां क्योंकि वो सभी और रजट के अलग होने का फाइदा उठाएगी जिसके चलते वो सभी की कस्टडी को पाने के लिए वापस जज के पास पहुँच जाएगी और बताएगी कि रजट सभी दोनों अलग हो चुके हैं जिसके चलते जजज जो है रजट सभी के बारे में पता करने के लिए उनकी घर चली जाएगी जहां पर पहले तो पूरा ठकर परिवार जजज को देखकर परिशान हो जाएगा लेकिन फिर रजट और सभी एक साथ आकर जजज को बताएगे कि वो दोनों एक दूसरे से अल जिशान हो जाएगी इसके बाद जजज वहां से चली जाएगी और वहीं रजट आशिकाव को सुनाएगा खूब खरी खोटी इसके बाद रजट ताप्सी से मिलने के लिए उसके घर पहुंचेगा तो गार्ड रजट को बताएगा कि ताप्सी वहां नहीं है ऐसे में रज सुन लेगा जिसके चलते रजट को भरूसा हो जाएगा कि सभी जिगर के बारे में बिल्कुल सही बोल रही थी ऐसे में बातों को सुनका रजट का गुस्सा काफी ही हाई हो जाएगा लेकिन फिर वह सभी घरवालों के आगी उसका परदाफाश करने का फैसला करेगा इसी क वही जिगर एक बार फिर से करने वाला है बहुत बड़ा ड्रामा जहां पर ठकर हाउस को छोड़ने का फैसला लेते हुए नजर आएगा ऐसे में तारा जिगर को रोकने की कोशिश करेगी लेकिन जिगर तारा के आगे अच्छा बनने का नाटक जारी रखेगा और उसे घर चोड़ने की बात करेगा लेकिन वही रचत एक बार फिर से तापसी की घर उसका जिगर की खिलाफ ब्यान लेने जाएगा ताकि वो सभी पर लगे गलत इल्जामों को मिटा सके अब ऐसे में ये देखना तो काफी इंटरस्टिंग होगा कि क्या तापसी दे पाएगी जिग करके डर से रखेगी अपना मूबर क्या होगा आगे सीरियल में नहीं हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं इस सीरियल से जोड़ी सभी खबरों के लिए फॉलो और सिब्स्क्राइब करें इस ताप